नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले एक नजर आज की टॉप हेडलाइंस पर। झारखंड में सोरेन सरकार पर जमकर बरसे pm modi, भ्रष्टाचार, पेपर लीक से लेकर परिवारवाद और झूठे वादों तक का किया जिक्र। JMM congress गठबंधन को बताया Gushpaithiya Bandhan. महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव को लेकर उद्धव ठाकरे की बागियों को कड़ी चेतावनी, बोले वापस लो नामांकन नहीं तो होगी बड़ी कार्रवाई। टूटने के कगार पर congress और सपा का गठबंधन। मंदिर पर खालिस्तानियों के हमले के बाद हिंदुओं के हुंकार, Canada में लगे बटोगे तो कटोगे के नारे। मंदिर के पुजारी ने कहा सबको होना पड़ेगा एकजुट। Tirumala ट्रस्ट के अध्यक्ष BR Naidu ने Owaisi पर किया पलटवार, बोले real estate company है Waqf Board, TTD से नहीं कर सकते तुलना। अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव को लेकर चरम पर सियासी संग्राम, Kamala Harris को बड़ा झटका। चुनाव से ठीक पहले स्विंग स्टेट सर्वेक्षण में डोनाल्ड ट्रंप ने बनाई बढ़त। सबसे पहली खबर में बात pm modi की। झारखंड में विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार करने पहुंचे pm modi ने सोरेन सरकार पर जमकर हमला बोला। प्रधानमंत्री मोदी ने झारखंड में दो रैलियां की। इस दौरान गढ़वा में pm modi ने झारखंड मुक्ति मोर्चा, congress और राजद को जमकर घेरा। उन्होंने भ्रष्टाचार, पेपर लीक से लेकर परिवारवाद और झूठे वादों तक लगभग हर मुद्दों पर हेमंत सोरेन सरकार को खरी खोटी सुनाई। जनसभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि झारखंड की जनता इंडी अलायंस की सरकार को उखाड़कर कमल खिलाने को आतुर है। हर तरफ एक ही गूंज है, रोटी बेटी माटी की पुकार। झारखंड में भाजपा एनडीए की सरकार। वहीं बांग्लादेशी घुसपैठियों का कथित तौर पर समर्थन करने के लिए इस गठबंधन को Gushpaithiya Bandhan और माफिया का गुलाम तक करार दे दिया। जबरदस्त तरीके से हमला बोला है आज तो।
देखिए किस तरीके से नैरेटिव को गढ़ा जाता है। एक हरियाणा में congress पार्टी ने भी नैरेटिव गढ़ी थी, पहलवान, किसान और जवान। यहां माटी, रोटी और बेटी, ये तीन चीज। अब सवाल क्या है कि आप जब इस तरह के नारे गढ़ते हो तो उसके पीछे के कारणों को भी आपको जानना और समझना जरूरी होता है। प्रधानमंत्री मोदी घुसपैठ के मुद्दे को बड़ा बना रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी का ये प्लैंक रहा है। जिस हिसाब से वहां हेमंत बिस्वा शर्मा वो भाषण दे रहे हैं, वो ये साफ साफ कह रहे हैं कि संभल जाओ, ये घुसपैठियों को अगर आपने बाहर नहीं किया तो ये कल तुम्हें तुम्हारी जमीन से भगा देंगे, तुम्हारी बेटियों को उठा ले जाएंगे, तुम्हारी जमीन खा जाएंगे और तुम्हारे रोजगार को खा जाएंगे। तो माटी जमीन किस तरीके से ये बांग्लादेशी हड़प रहे हैं, वहां दामाद गांव बन रहा है, बेटी किस तरीके से फुसला के बहला करके ब्लैकमेल करके शादियां की जा रही है, उनका धर्म परिवर्तन किया जा रहा है और रोटी रोजगार भी खा रहे हैं। तो ये जनता से जुड़े हुए मसले को bjp ने अपना नैरेटिव बनाया है। नंबर दो, प्रधानमंत्री मोदी ने आज फिर दोहराया वो डायलॉग जो हरियाणा में सुनाई नहीं दिया था कि ये मोदी की गारंटी है, नौकरी, सुरक्षा और घुसपैठियों से निजात। तो ये मुझे लग रहा है कि ऑलरेडी जो झारखंड से खबरें आ रही है, ये वन साइडेड मैच लग रहा है। एक तरफ congress और झारखंड मुक्ति मोर्चा है जो एंटी इनकम्बेंसी को झेल तो रही है, साथ ही साथ कोई पॉजिटिव एजेंडा लेकर के जनता के बीच नहीं आ पाई।
जी वही महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव को लेकर सियासी सरगर्मी तेज है। आज नामांकन वापस लेने का आखिरी दिन रहा। इससे पहले उद्धव ठाकरे ने बागियों को चेतावनी दे डाली। उद्धव ठाकरे ने कहा कि नामांकन वापस लो, नहीं तो कार्रवाई होगी। यूबीटी के नेता संजय राउत ने कहा कि उद्धव ठाकरे और शरद पवार ने कई बागी उम्मीदवारों से संपर्क किया। कई बागी उम्मीदवारों ने अपना नामांकन वापस भी ले लिया और जिन बागी उम्मीदवारों ने अपना नामांकन वापस नहीं लिया है उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। वहीं महाराष्ट्र में congress और सपा का गठबंधन टूटने के कगार पर है। सपा अब तक महाराष्ट्र की नौ विधानसभा सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर चुकी है, लेकिन congress चाहती है कि सपा सात सीटों पर अपने उम्मीदवारों का नाम वापस ले, मगर अखिलेश यादव ने इस पर कोई जवाब नहीं दिया है। उधर तो सेट हो गया, इधर कैसे फंस गया?
मामला खत्म हो गया, अब तो समय भी खत्म हो गया, गठबंधन टूट गया। समाजवादी पार्टी, भाई झारखंड के महाराष्ट्र के बारे में सारे लोग बात कर रहे हैं, भाई झारखंड के बारे में क्यों नहीं बात कर रहा? सोलह सोलह उम्मीदवार समाजवादी पार्टी ने खड़े कर दिए झारखंड के अंदर, सोलह उम्मीदवार। तो आप कैसे क्या करोगे? तो ये जो इंडी गठबंधन नाम के एक जंतु जो मीडिया ने और congress पार्टी ने क्रिएट कर रखा है, वो एग्जैक्टली जमीन पे है नहीं। जमीन पे कोई गठबंधन नजर नहीं आ रहा। गठबंधन का मतलब क्या होता है कि चार नेता आए, फोटो खिंचा लिया, मीटिंग कर लिया, अखबार में छपवा दिया, गठबंधन हो गया।
Real test of the गठबंधन और एनी अलायंसेस कि जब आपके कार्यकर्ता, लोकल वर्कर्स जमीन पे मिल के काम करें, और अगर ऐसा नहीं है तो ये हवा हवाई गठबंधन है। बागी खड़े हुए हैं इसलिए क्योंकि ये बिना मेल की शादी है, है ना। सारे लोग नाराज हैं, congress पार्टी में भी लोग नाराज हैं, एनसीपी में भी देखिए शरद पवार तो मनाने के लिए चले भी गए, लौट के आए, फिर पीछे से जो है उसने अजित पवार को ज्वाइन कर लिया। तरह तरह की कहानियां आ रही हैं। उद्धव ठाकरे की मिसाल अजब है, चुनाव के लिए आप जा रहे हैं, अपने ही नेताओं कार्यकर्ताओं को धमकी दे रहे हैं। ये धमकी वाली राजनीति डेमोक्रेसी में नहीं चलती। ये वही गलती है जो गलती शिंदे साहब जब विद्रोह उन्होंने किया था और सारे लोग असम आ गए थे, तो संजय राउत और उद्धव ठाकरे जो धमकियां देते थे कि आओ मुंबई, देखते हैं सड़क पे कैसे चल पाओगे, सड़क पे नहीं चल रहे, ये उद्धव ठाकरे गुट के छाती पे चढ़ के वहां मुख्यमंत्री बन के वहां मुंबई में राज कर रहे हैं। तो ऐसी धमकियां डेमोक्रेसी में चलती नहीं है। और जब धमकी देने की बात जब आ जाए तो आप मतलब समझ लीजिए कि इनके हाथों से लगाम छूट चुकी है।
जी, इस खबर में बात Canada की। Canada में खालिस्तानी समर्थकों की हिमाकत लगातार बढ़ रही है। वो खुलेआम भारत के खिलाफ प्रदर्शन और नारेबाजी कर रहे हैं, यहां तक कि हिंदुओं और मंदिरों पर हमले भी कर रहे हैं। इस बीच अब हिंदुओं में भी एकजुटता के प्रयास तेज हो गए हैं। यहाँ हिंदुओं ने Canada में बटोगे तो कटोगे के नारे लगाए हैं और एकता दिखाने की अपील की है। दरअसल कल खालिस्तानी समर्थकों ने ब्रैम्पटन में हिंदू मंदिर में भक्तों के एक समूह को निशाना बनाया और उनके साथ मारपीट की। इस घटना से हिंदुओं में आक्रोश फैल गया है। अब मंदिर के पुजारी ने एकता का परिचय देने का आग्रह किया है और कहा है कि अब Canada में हिंदुओं को एकजुट होने की जरूरत है। ये क्या हो रहा है हिंदुओं के साथ Canada में?
देखिए, मुझे तो बड़ा आश्चर्य लग रहा है कि राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा की तरफ से कोई ट्वीट नहीं आया।
हम्म।
राफा में इनके रिश्तेदार बैठे हुए हैं, all eyes on Rafah, Priyanka Vadra ने किया था ना भाई। हिंदुओं पे हमले हो रहे हैं, इनके मुंह से निकल नहीं रहा है कि खालिस्तानी हो। क्यों हुआ है ये सब? क्योंकि हिंदू मंदिर के सामने ये लोग सेलिब्रेट कर रहे थे। क्या क्या सेलिब्रेट कर रहे थे? इंदिरा गांधी के असैसिनेशन इकतीस अक्टूबर को हुआ था,
हम्म।
और वहां ये लोग जश्न मना रहे थे कि हमने मार दिया इंदिरा गांधी को। वहां एंटी इंडिया नारे लग रहे थे।
और हिंदू क्योंकि वीकेंड्स में ही वहां छुट्टी उस तरह से होती नहीं है, तो जैसे होली हुआ मिड वीक में पड़ गया तो आने वाले सैटरडे संडे को वो लोग होली मनाते हैं। दीपावली बीच में आ गई वीकडेज में, तो दीपावली जो है वीक वीकेंड्स के ऊपर ही मनाते हैं। तो हिंदू वहाँ पे एकत्रित हो रहे थे। तो जब इन्होंने एंटी इंडिया नारेबाजी की तो इन लोगों ने भी नारेबाजी की। तो ये खालिस्तानी आतंकवादी, ये पाकिस्तानी टट्टू, ये लोग मंदिर के अंदर घुस के इन लोगों ने हमला किया। और मंदिर के अंदर घुस के जब हमला किया तो वहां की पुलिस को देखिए, पुलिस में भी खालिस्तानी घुसे हुए हैं। उसका एक सार्जेंट है जो जबरदस्ती हिंदुओं की पिटाई करना शुरू कर दिया। आपको क्या लग रहा है कि यही नुकसान होता है जब प्रधानमंत्री की कुर्सी पे कोई पप्पू बैठ जाता है। पप्पू का मतलब ये होता है डायनास्ट, लेने वाला, नशाखोर, जिसका इतिहास जो है वो ड्रग्स लेने वाले लोग। दुनिया भर में पप्पू, नजर घुमा के देखिएगा, इस तरह का ड्रग लेने वाला डायनास्ट, बाप दादा जिसका प्राइम मिनिस्टर रहा हो, वो बपौती समझ करके रूल करता है, तो उसके हाथों से ऐसी ही चीजें स्लिप होती है। तो ये मामला बड़ा हुआ, तमाम हिंदू संगठन इकट्ठा हुए, तमाम हिंदू संगठन इकट्ठा हुए इन खालिस्तानियों के खिलाफ। और सबसे बड़ी चीज मैं आपको बताऊं, वहां पे जो सिख समुदाय है उन लोगों ने भी अब इन लोगों का विरोध करना शुरू कर दिया। ये मुश्किल से दस बारह हजार लोग होंगे जो खालिस्तानी सेंटिमेंट्स को के साथ जुड़े हुए हैं। Otherwise majority of Sikh population they are not with them. ये उनको तुच्छ की नजर से देखते हैं कि ये सब जो है बेरोजगार लुम्पेन एलिमेंट्स हैं, इनको कोई काम धंधा नहीं है। तीन लोगों की गिरफ्तारी हुई क्योंकि भारत सरकार ने कहा है कि ये तो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, आतंकवादियों को पाल के रखोगे, ये कल आज ये हिंदुओं को ऊपर हमला कर रहे हैं, कल यही खालिस्तानी ये कनाडियंस को मारेंगे। और ये मत भूलिए कि वहां जो हिंदुओं के ऊपर हमला हुआ उसमें ज्यादातर कैनेडियन सिटीजन हैं। तो ये क्या कर दिया इस पप्पू ने? ये Canada का पप्पू ये जब तक जाएगा नहीं Canada में कुछ अच्छी खबर वहां से आएगी नहीं।
जी। और अब बात Tirumala ट्रस्ट के अध्यक्ष की। Tirumala मंदिर में मिलावटी घी के इस्तेमाल को लेकर उठे विवाद के बीच BR Naidu ने ऐलान किया है कि मंदिर परिसर में सिर्फ हिंदुओं को ही नौकरी दी जानी चाहिए। उन्होंने मंदिर के संचालन में धार्मिक अखंडता को बनाए रखने के महत्व पर भी जोर दिया।
इस पर AIMIM प्रमुख असदुद्दीन Owaisi ने प्रस्तावित वक्फ संशोधन विधेयक का हवाला दिया और Waqf Board में गैर मुस्लिमों को शामिल किए जाने पर सवाल उठाया। Owaisi का कहना था कि टीटीडी बोर्ड में एक भी सदस्य गैर हिंदू नहीं है। Owaisi के बयान पर टीटीडी के नए अध्यक्ष BR Naidu ने नाराजगी जताई है और कहा है कि Waqf Board एक real estate company है, Owaisi इसकी तुलना टीटीडी से कैसे कर सकते हैं? क्यों इतनी ज्यादा बेचैनी बढ़ी हुई है?
देखिए, बिल्कुल सही बात कही टीटीडी के चेयरमैन ने कि वो कोई रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन नहीं है,
real estate company.
वो real estate company है, जमीन हड़पने वाला एजेंसी है, कोई रिलीजियस सैंक्शन नहीं है इस तरह के संगठन को। कानून के संविधान में पार्लियामेंट के जरिए इसको बनाया गया है, तो वो बेसिकली वो कोई रिलीजियस इंस्टीट्यूट नहीं है, वो इंस्टीट्यूशन पॉलिटिकली क्रिएटेड इंस्टीट्यूशन है, सरकार के फैसले से बना हुआ इंस्टीट्यूशन है ये, ये कोई धार्मिक स्थल नहीं है। और अगर धार्मिक स्थल है तो भाई Owaisi को बताना चाहिए कि कुरान और हदीस के कौन से चैप्टर में लिखा हुआ है कि जहां मुसलमान होंगे वहां Waqf Board होगा, है ना। कानून के जानकार हैं आप, संविधान बचाओ संविधान बचाओ, ये लोग मौलवी मौलाना कट्टरपंथी लोग कर रहे हैं आजकल कि संविधान को बचाना है, तो ये संविधान के तहत इस इंस्टीट्यूशन को बन-, बनाया गया है। आपके कुरान के तहत ये नहीं बना हुआ है। कुरान में कहीं नहीं लिखा हुआ है कि भाई अगर ऐसा कोई रिलीजियस इंस्टीट्यूशन होता, कोई रिलीजियस इंस्टीट्यूशन अगर होता सैंक्शन बाय इस्लाम, तो सऊदी अरब में भी होना चाहिए Waqf Board, पाकिस्तान में भी होना चाहिए, बांग्लादेश में भी होना चाहिए। दुनिया में जितने भी पचपन संतावन मुस्लिम कंट्रीज हैं वहां Waqf Board होना चाहिए। है क्या? नहीं। ये तो कांग्रेसियों की मती मारी गई थी। ये मुस्लिम वोट बैंक के चक्कर में आपने सिर्फ हिंदुस्तान में क्रिएट किया, तो ये कांग्रेसी जो है वो ज़्यादा सऊदी अरब और बहरीन और इंडोनेशिया मलेशिया से ज़्यादा बड़े मुसलमान बन गए ये कांग्रेसी, जिन्होंने ये सब क्रिएट किया। अब इनको तो खत्म करना चाहिए। अब जिस तरीके से विवाद हो रहा है, हिंदू समाज को सामने आकर के कहना चाहिए कि बंद करो, ये बदलाव की जरूरत नहीं है, वक्फ के कानून में बदलाव नहीं, इसको खत्म करने की आवश्यकता है, तभी ये लोग सुधरेंगे। नहीं तो हर चीज में ये Owaisi जो है ये मुसलमानों को भड़काने का जो काम कर रहा है ये लोग, ये जमीयत उलमा हिंद वाला और ये Owaisi, ये सब वोटों के सौदागर हैं, मुसलमानों को बेवकूफ बनाने का काम करते हैं।
जी। आखिरी खबर में बात अमेरिका की। अमेरिका में चुनावी संग्राम अपने चरम पर पहुंच गया है और 5 नवंबर को होने वाले राष्ट्रपति चुनाव से पहले वार पलटवार बहुत तीखा हो गया है। चुनावी मैदान में रिपब्लिकन पार्टी की ओर से उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप पूरी ताकत लगाए हुए हैं। वहीं डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार kamala harris भी अपनी पार्टी की सरकार बनाने के लिए जी जान से जुटी हुई हैं। इस बीच अमेरिका में सत्ता की चाबी कहे जाने वाले 7 स्विंग स्टेट से डोनाल्ड ट्रंप के लिए बड़ी राहत भरी खबर सामने आई। ताजा अनुमानों के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप सभी स्विंग स्टेट में kamala harris के खिलाफ बढ़त बनाए हुए हैं। वह तब भी जब चुनाव से कुछ दिन पहले दोनों ही उम्मीदवारों ने अपनी पूरी ताकत स्विंग स्टेट पर लगा दी है। क्या लग रहा है, क्या होगा अमेरिका में?
देखिए, भारत के लिए बहुत ज़रूरी है कि वहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप आए, क्योंकि अभी की जो वहाँ सरकार है वो वामपंथियों के द्वारा पूरी तरीके से उसके कंट्रोल, उसके कब्जे में चल रही सरकार है। ये kamala harris भाई हिंदुस्तानी मूल की हैं, उनका रिश्ता तमिलनाडु से है, लेकिन इधर जो है वो हिंदुस्तान के प्रति कोई प्रेम अगाढ़ नहीं नजर आता। अगर कोई हिंदुस्तान का दोस्त वहाँ पे प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट होता तो ये जो पन्नू है, हिंदुस्तान का दुश्मन, ये जो आतंकी है, वो दिल्ली के तिहाड़ जेल में होता, लेकिन ऐसा नहीं होता। आप हिंदुस्तान के ऊपर हर वक्त चाबी लगाते रहते हैं, हिंदुस्तान को ट्रबल क्रिएट करते रहते हैं। प्रधानमंत्री मोदी को कैसे बदनाम किया जाए, ये स्कीम चलता रहता है व्हाइट हाउस में। ऐसे माहौल में ये बहुत जरूरी है कि व्हाइट हाउस के अंदर दोस्त हो, भारत का दोस्त हो, और वो साफ-साफ दिख रहा है कि kamala harris और डोनाल्ड ट्रंप के अंदर, इन दोनों में अगर तुलना की जाए तो डोनाल्ड ट्रंप वो हिंदुस्तान का ज़्यादा मददगार होगा। और इसलिए हिंदुस्तानियों के लिए ये ज़रूरी है कि वहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप बैठे, ताकि ये जो एलिमेंट्स हैं, crooked elements, negative evil forces, ये वामपंथी, ये जो वायरस है कम्युनिज्म का, ये वायरस जो है ये पूरी दुनिया से खत्म हो। तो ये ज़रूरी है कि खबर जो है हिंदुस्तान के लिए भी राहत देने वाली है कि सारे स्विंग स्टेट्स में जो है डोनाल्ड ट्रंप आगे चल रहे हैं। चुनाव में बस कुछ घंटे बाकी हैं। मुझे लग रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप फिर से वो राष्ट्रपति बनेंगे और ये हिंदुस्तान के फायदे में होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश और विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital tv. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, capital TV को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।